हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Rupam beauty parlour में। तो मेरी कस्टमर है, देखिए इनको clean Up कराना है। तो ये हम फेशियल किट लिए हैं जो कि इसमें पाँच स्टेप हैं और दो स्टेप को हम स्किप कर रहे हैं। दो स्टेप क्यों स्किप कर रहे हैं तो आप लोग वीडियो में देखिएगा, हम आप clean Up करते जाएंगे, आप लोगों को बताते जाएंगे। तो सबसे पहले देखिए हम जो है इसमें मसाज क्रीम ले रहे हैं। तीसरा स्टेप है जो कि मसाज क्रीम का है और दो हमने दो स्टेप इसलिए स्किप किए हैं कि इससे पहले हम जो है इनके फेस पे Lacto bleach कर चुके हैं, उसके बाद हम clean Up कर रहे हैं। तो Lacto bleach करने के बाद हमें किस तरीके से clean Up करना चाहिए, तो वो यह वीडियो है। ये वीडियो आप लोगों के साथ हम शेयर कर रहे हैं कि Lacto bleach के साथ कैसे clean Up करें और डिटैन पैक यूज करने के बाद हम कैसे clean Up करें। तो दोनों के साथ आप इस तरीके से clean Up कर सकती हैं। तो जब हमने इनके ऊपर Lacto bleach किए थे तो उस पर हम जो दो स्टेप स्किप किए हैं उसको हम यूज कर चुके हैं, जिससे कि इनकी स्किन एकदम अच्छे से क्लीन हो चुकी है। तो कोई भी काम करने से पहले हम पहले फेस को अच्छे से क्लीन कर लेते हैं। तो जब हमने इनका जो है clean clean Up करने से पहले इनके ऊपर Lacto bleach किया है, तो Lacto bleach में हम जो दो स्टेप को स्किप किए हैं इसको हम यूज कर चुके हैं। उसको यूज किस तरीके से करना है तो उस वीडियो को आप लोग देखिएगा, जो कि वो वीडियो पड़ चुका है। उसके साथ ही इस वीडियो को पढ़ना था, तो मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी, इसकी वजह से वीडियो थोड़ा लेट पड़ रही है, इसलिए थोड़ा लेट जो है डाउनलोड कर रहे हैं। और उसके साथ का ही ये वीडियो है clean Lacto bleach करने के बाद हम किस तरीके से clean Up करें। तो इस तरीके से देखिए हम जो इनका फेस क्लीन कर चुके हैं, तो इसलिए हम दो स्टेप को स्किप कर दिए हैं, जो कि एक क्लींजर का है और एक स्क्रब का है। जब हम clean Up करते हैं तो सबसे पहले अपने फेस पे हम क्लींजर और स्क्रब को ही लगाते हैं, उसके बाद हम क्रीम मसाज देते हैं। तो इनके ऊपर हम दो इसलिए स्किप किए क्योंकि हम कर चुके हैं और वो इलेक्ट्रो bleach के साथ। तो किस तरीके से करना है वो वीडियो आप लोग देखिएगा, जिससे कि आप लोग को समझ में आए। तो और ये देखिए हम इस पे जो है जो क्रीम लिए हैं, जो कि तीसरा स्टेप है, क्रीम मसाज है। तो इसे हम 10 मिनट तक इनके फेस पे मसाज देंगे। तो अगर ये हम फेशियल करते तो इस पे हम 25 मिनट तक मसाज देते, लेकिन हम clean Up कर रहे हैं तो यहाँ पे हम टाइम को थोड़ा सा कम करेंगे, थोड़ा टाइम को चेंज करेंगे। फेशियल पे हम 25 मिनट देंगे और cleanup पे हम 10 मिनट तक मसाज देंगे। और मसाज हमें बिल्कुल एकदम आसान, एकदम सॉफ्ट, एकदम आराम आराम से सॉफ्ट हाथों से ही मसाज देना है, एकदम अच्छे से। बहुत सी कस्टमर हमारे पास आती हैं तो कई लोग हमसे पूछी, इसलिए फिर आप लोग के साथ भी हम शेयर कर रहे हैं। हो सकता है जो लोग वीडियो देखें उन लोग के भी मन में ऐसी कोई बात हो तो हम जो है आप लोग के मन से हटा देना चाहते हैं कि ऐसा नहीं होता है। बहुत से कस्टमर इस तरह से पूछी हैं कि मसाज जब हम लेते हैं तो हमारी स्किन पे झुर्रियाँ पड़ जाती हैं। ऐसा नहीं होता है। मसाज से हमारी स्किन अच्छी होती है, ग्लो करती है और हमारी स्किन टाइट होती है। बस हमारा करने का तरीका सही होना चाहिए। बॉडी मसाज भी हम लेते हैं तो भी हमारी स्किन अच्छी होती है, रिलैक्स बॉडी को रिलैक्स होता है और स्किन टाइट होती है। तो इस तरीके से देखिए हम जो है चौथा स्टेप ले रहे हैं, जो कि ये जेल मसाज है। अब जेल मसाज भी अगर हम फेशियल करते तो पंद्रह मिनट तक मसाज देते, लेकिन हम cleanup कर रहे हैं तो यहाँ पे हम पाँच मिनट तक ही मसाज देंगे। तो जेल मसाज से हम पाँच मिनट तक मसाज देंगे और मसाज हमें एकदम आराम सॉफ्ट हाथ ही चलाना है। और ऐसी बात नहीं है, मतलब इस तरीके से कोई दिक्कत नहीं आती है कि हम मसाज लेते हैं तो हमारी स्किन लटक जाती है, झुर्रियाँ पड़ती हैं। हाँ, हमारा करने का तरीका अगर गलत होगा तो उससे जो है झुर्रियाँ पड़ती हैं। स्टेप हमें सही करने चाहिए मसाज करते समय, हमारे स्टेप जो हो वो सही हो। स्किन को हमेशा हमें ऊपर के तरफ उठाते हुए, टाइट करते हुए ही मसाज देना होता है। तो इस तरीके से हमें मसाज देना होता है और स्किन को रगड़ना नहीं होता है, बहुत ज़्यादा रगड़े नहीं, एकदम सॉफ्ट हाथ से करें। तो देखिए जैसे अभी आप लोग को वीडियो में दिख रहा है, एकदम सॉफ्ट हाथ से रिलैक्स वाले सारे स्टेप हो रहे हैं, जिससे कि कस्टमर को रिलैक्स फील हो, स्किन रिलैक्स करे। इस तरीके से हमें मसाज देना, इस तरीके से हमें अपने हाथों को चलाना है। तो वैसे बहुत से वीडियो में हम स्टेप बताए हैं, तो हमारा वीडियो है हमारे चैनल पे, तो आप लोग देख लीजिएगा। और वैसे एक वीडियो या अगर आप लोग कहेंगे तो हम एक वीडियो डाउनलोड कर देंगे, जिसमें हम स्टेप बता देंगे कहाँ किस तरीके से हमें स्किन पे अपने हाथ को चलाना है, कैसे स्टेप देना है। तो जैसे देखिए अभी ये जो चल रहा है ये सीजर्स है, इसको हम सीजर्स बोलते हैं। फिर स्किन को देखिए ऊपर के करते हुए हमें जिस तरीके अपने हाथों को थोड़ा सा मोड़ेंगे, जैसे हम आथा आटा गूँथने के लिए हाथ बनाते हैं उस तरीके से हम करेंगे और उसे ऊपर के तरफ स्किन करते हुए हमें जो है क्लॉकवाइज इस तरीके से अपने हाथों को चलाना रहता है, जिससे कि हमारी स्किन टाइट हो। हमें जितने भी स्टेप करने होते हैं वो सब हम स्किन को ऊपर उठाते हुए ही करेंगे, जिससे कि स्किन स्किन जो हमारी होगी वो टाइट हो, ग्लो करे। हमें एकदम सॉफ्ट हाथों से क्रीम को एब्जॉर्ब करना रहता है, जिससे कि हमारी स्किन के अंदर जो है क्रीम जाए और जिससे हमारी स्किन पे थोड़ी चमक आए और ग्लो आए।
और जैसे देखिए एकदम सॉफ्ट वाले हाथ चल रहे हैं, फिर यहाँ से भी नेक पे हम इस तरीके से हाथ चलाएंगे ऊपर की तरफ स्किन को ले ले जाते हुए इस तरीके से, और फिर जनरल स्ट्रोक कर देंगे। और फेशियल करते समय और cleanup करते समय, मतलब जब हम जो स्टेप डालते हैं तो हर स्टेप करने के बाद हमें जनरल का जो है ज़रूर कर देना चाहिए, बीच बीच में हमें उसको करना चाहिए। और इस तरीके से देखिए फिर हम पीछे से थोड़े से अपने अंगूठे से प्रेशर डालेंगे कस्टमर को, इससे भी बहुत अच्छा रिलैक्स फील होता है। और स्किन को ऊपर चढ़ाते हुए टाइट करते हुए प्रेशर डालेंगे थोड़ा सा नेक तक, और सामने से भी थोड़ा अपने हाथ को हम चलाएंगे दोनों तरफ से, जिससे कि बॉडी को अच्छा रिलैक्स मिले। तो इस तरीके से हमें सॉफ्ट हाथों से मसाज देना होता है। हमारे अगर मसाज सही है तो हमारी स्किन पे जो झुर्रियाँ नहीं आएंगी। हमारी सोच गलत है कि मसाज लेने से झुर्रियाँ आती हैं, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा नहीं होता है। और Lacto bleach और डिटेन पैक दोनों के साथ आप इस तरीके से cleanup को कर सकती हैं। अगर आपकी कस्टमर आपके पास आई हैं और उनको फेशियल नहीं कराना है, कम टाइम में उनको अच्छा रिजल्ट चाहिए, तो आप इस तरीके से cleanup करिएगा तो उनको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। फिर ये लास्ट में हम पैक को लगाएंगे जो कि पांचवा स्टेप है। तो पांचवा स्टेप इसको हम देखिए पैक है पंद्रह मिनट तक, पंद्रह मिनट तक हम फेस पे रखेंगे। इस तरीके से डैप डैप करके फैला लेंगे, पूरे अच्छे से पूरे फेस को कवर कर देंगे। पूरा एक लेयर बना के हमें लगाना है और पंद्रह मिनट के बाद फिर इसे हम क्लीन कर देंगे। और ये जो हम cleanup किए हैं ये गोल्ड फेशियल से cleanup किए हैं, तो आप नॉर्मल क्रीम से भी cleanup कर सॉरी ये हमने cleanup किया है, हमने फेशियल बोला। तो ये जो हम cleanup किए हैं ये गोल्ड फेशियल किट है, उससे हम किए हैं। और आप लोग नॉर्मल से भी cleanup कर सकती हैं या कस्टमर जो बोले आप उस क्रीम से उनको cleanup दे सकती हैं। लास्ट में फिर हम पैक लगाने के बाद इस तरीके से गुलाब जल कॉटन में लेके आंखों के ऊपर रख देंगे। पंद्रह मिनट हमारा हो चुका है और ये देखिए हमारे पैक जो है सूख चुके हैं। तो इसको हम अपने हाथों को गीला करेंगे और थोड़ा सा पैक को गीला करेंगे इस तरीके से डैप डैप करके, और दो तीन चार बार इस तरीके से अपने हाथ को मसाज की तरह हम मसाज देंगे, चलाएंगे इस तरीके से हाथ को, जिससे कि जो पैक है वो थोड़ा सा ढीला हो जाए और अच्छे से क्लीन हो जाए। स्किन जो है रगड़ ना खाए। अगर इस तरीके से हम नहीं करेंगे तो स्किन बहुत रगड़ खाएगी। स्किन को हम खींच खींच के पैक को हटाएंगे, तो हमें उस तरीके से पैक को नहीं हटाना है। इस तरीके से हमें गीला करके थोड़ा सा दो तीन बार अपने हाथ को चला लेना है, और जिससे कि पैक थोड़ा ढीला हो जाए, फिर आसानी से उसको हम गीला करके अच्छे से हटा दें।
तो इस तरीके से हम क्लीन कर लेंगे और एकदम अच्छे से क्लीन करना है जिससे कहीं पे भी लगा ना रहे। तो इस तरीके से आप लोग clean Up कर सकती हैं। एक clean Up थोड़ा सा चेंज है, चेंज इसलिए है कि हमने इसे जो है डायरेक्ट क्रीम से किया है। पहले जो है स्टेप होता है उसको स्किप किया है। क्यों स्किप किया वो हमने आपको बता दिया है, वो वीडियो आप लोग देखिएगा। Lacto bleach के साथ हमने इनके ऊपर वो सब कर दिया था, इसलिए अब साथ में हम इसको कर रहे हैं clean Up, इसलिए इसको स्किप किए। और लास्ट में फिर अब हम सीरम को लगा देंगे। कस्टमर को हम ऐसे भी छोड़ सकते हैं सीरम लगा के, और लेकिन अगर कस्टमर जैसे जिस टाइम हम फेशियल clean Up किए हैं, बाहर जा रही हैं और धूप है, तो उनके ऊपर हम सीरम के बाद सनस्क्रीन को भी लगाएंगे। तो इस तरीके से भी हम अपने जो हमारी कस्टमर होगी उनकी स्किन हम इस तरीके से केयर करेंगे। सीरम तो लगा देंगे, लेकिन लास्ट में इनको देखिए धूप में निकलना है, बाहर जाना है, तो इसलिए हम सनस्क्रीन को भी लगा रहे हैं। तो आपके पास कोई भी सनस्क्रीन हो तो आप उसे लगा के फिर कस्टमर को, अगर दिन में आप clean Up फेशियल कर रही हैं तो सनस्क्रीन को लास्ट में ज़रूर लगाइएगा, क्योंकि उनको इनको अभी धूप में निकलना है, तो इसलिए हम लगा रहे हैं सनस्क्रीन, नहीं तो वैसे हम इनको सीरम लगा के ही छोड़ देते। तो इस तरीके से देखिए जो है इनका clean Up कंप्लीट हो चुका है। Lacto bleach के साथ हमें किस तरीके से काम करना है तो वो वीडियो हम आप लोग के साथ यहाँ शेयर किए हैं। Lacto bleach की वीडियो पहले पड़ चुकी है, उसको आप लोग देखिएगा। तो इस तरह जैसे बहुत से कस्टमर ऐसी हैं जो ब्लीच नहीं कराती हैं, तो उनके ऊपर आप इस तरीके से काम कर सकती हैं। फेशियल नहीं करा रही हैं, उनको clean Up ही कराना है और रिजल्ट उनको अच्छा चाहिए, तो इस तरीके से आप उनके साथ clean Up कर सकती हैं। उनको बताइए कि आप या तो Lacto bleach लीजिए जो कि बिना केमिकल का होता है, या आप डिटैन पैक लीजिए, उसके साथ आप clean Up को लीजिए जिससे कि आपको रिजल्ट अच्छा मिले। और अगर ब्लीच के साथ लेती हैं तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि उससे जो हमारे बाल होते हैं वो भी थोड़े से कलर चेंज हो जाते हैं, तो इसलिए और अच्छा रिजल्ट दिखता है। और ऐसे भी आपका जो है डिटैन पैक Lacto bleach के साथ भी clean Up कर सकती हैं, ये भी आपका अच्छा ही रिजल्ट दिखेगा। तो ये जो है पूरा वीडियो कंप्लीट हो चुका है और आप लोग बताइएगा, देखिए आप लोग के साथ इनकी स्किन है शेयर कर रहे हैं जो कि आप लोग के साथ दिख रही है, तो आप लोग बताइएगा आप लोग को कैसा लगा और आप लोग को ये वीडियो समझ में आई कि नहीं आई, और आप लोगों को अगली वीडियो कौन सी चाहिए वो लोग वो बताइएगा, वो हम आप लोग के साथ शेयर करेंगे।